कैसे हैं आप लोग आप सुनेंगे 24 ऑफ 24 ऑफ जुलाई 2022 का लिट करन्ट आफर सेशन किसी सेशन को में समन्त करें ध्यान से सुनें और लास्ट तक सुनें शिलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन कुशन है फर्स्ट हाली में राश्ट्री प्रसारण दिवस कब मनाय गया है तो 23 ऑफ जुलाई को 24 ऑफ जुलाई आज 23 को मनाय गया है राश्ट्री प्रसारण दिवस और ये क्यों मनाय जाता है तो रेडियो के बारे में याद दिलाने और रेडियो का महत्व बढ़ान कितना बड़ा महत्वे रिडियो इसके बारे में जागुत अपन करने के लिए राश्ट्री प्रसार दिवस हर साल 23 जुलाई को मनाया जाता है कल मैंने आपको बताया था याद है किया बताया था है ना और यहां तक 20 जुलाई को भी बताया था मैंने तो आप किसी तरह सारे इंपॉर्टेंट डेज को रिवाइस कर लेंगे नेक्स कुशिन है हाली में वैश्विक उर्जा वैश्विक उर्जा पुरसकार 2022 वर्ल्ड इनरजी अवार्ड 2022 से किसको समानित किया गया है तो कौशिक राज शेखर को इंडो अमेरिकन इंजीनियर प्रोफेसर हैं कौशिक राज शेखर और इनी को अभी किसे तो वर्ल्ड इनरजी अवार्ड ऑफ 2022 से समानित किया गया है याद रखना ये बात कल ही मैंने बताया था आपको डैनियल अवार्ड के बारे में केपी कुमारन का ये केरल का सर्वोच क्या है कि सर्वोच पुरसकार है और ये किसको मिला है केपी कुमारन को ये आपको मैंने बताया था और ये जो है मल्याली कभी मल्याली फिल्म प्रोडियोसर है ये भी बताया था तो केरल के बारे में कल कुछ facts भी बताये थे और अभी भी मैंने एक वाट बताये इसी तरह अशोक सूता को क्या मिला है अशोक सूता को भी मिलाएं C.I.I. गुरवत्ता रत्न पुरसकार किसको अशोक सूता को ठीक है और एक जो बृतेन की पार्लेमेंट है यानि संसद है उन्होंने बृतेन की संसद में तनुजा नैस्री निश्री तनुजा नैश्री को अभी क्या दिया है आयर्वेद रत्न नेक्स्कूशन है हाली में अभी राश्टिय फिल्म पुरस्कारों में राश्टिय फिल्म पुरस्कारों में सर्व अधिक फिल्म अनुकूलित राज्य का पुरस्कार किसको दिया गया है राश्टिय फिल्म पुरस्कारों में सर्व अधिक फिल्म अनुकूलित राज्य का प्रावनाद गोविन जी ने प्रोग्राम शुरू किया है जिसके बारे मैंने आपको बताया है यह भी आपको बताया था बोपाल कैपिटल है बोच्टार यहां का बहुत फेमस है और राला मंदल अभ्यानले में अब नाइट सफारी को एलाओ कर दिया गया है और माधवगर् और पैच करते हुआ हो सथपुरा संज यह ने नेशनल पार्क एंधर कंठक भी है और वैसे भारत का नंबर वन स्टेट हैं सफसे जादा नेशनल पार्क यह थे टैन्न फार्टह और कि रजय कore में तो यहां की राजय पाल कौन है तो राजय पाल है इनका नाम है इनका लाम में मंगु भाई श्री पटेल और शिवराज सिंग चौहान यह चीफ मिनिस्टर है अभी भोपाल में पहला रेल्वेयो कोच वाशिंग प्लांट बना था मध्यप्रदेश का भोपाल थे कि मैं भोपाल में बनाता है यह सब आप याद रखेंगे नेक्स कुश्चन है हाली में भारत और किस देश ने शिक्षण की पारस पर इक डिगरी मानिता के लिए एक समझाता किया है यूके के कौन है प्राइम इनिस्टर वारेस टॉलसन फॉन्डिस्टर लिंग करेंसी है लेंडन कैपिटल है यह आप याद रखना नेक्स कुश्चन है हाली में अभी हाली में अभी इस रो इंडियन इंडियन इस्पेस रिसर्च और्गिनेजेशन ने अभी यूमन क्या वो लेंगे यूमन स्पेस फ्लाइट एकसपड कहां किया है क्या वह दूबारा सुन लीजेवड combining Space Research Organization यानि इसरों ने Human Space Flight Expo का उधगाटन कहां किया है तो बैंगलुरू में कल ही मैंने आपको करनाट के बारे में बताया है कल कर वीडियो जिंग लोगों नहीं देखा जरूर देखें आज इसरों के बारे में बताती हूँ एस सोमनात ये इसके अध्यक्षें उन्ने सोनातर 1969 में स्थापना होई और हैड़कॉर्टर बैंगलुरू में है याद रपना नेक्स्ट कुश्चन है हाली में अभी हाली में यूक्रेन और किस देश ने काला सागर से अनाज के निर्यात की अनुमती के लिए सैयुक्त राष्ट समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं दुबारा सुन दीजे कुश्चन हाली में यूक्रेन और किस देश ने काला सागर से अनाज निर्यात की अनुमती के लिए यूनाइटेड नेशन के एक समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं तो रश्या यूनाइटेड नेशन के एक समझोते या पन पर हस्ताक्षर किये हैं किसने यूक्रेन और रश्या ने किसने यूक्रेन और रश्या ने किसलिए काला सागर से होते हुए अनाज निर्यात की अनुम इजी के समझोते पर हस्ताक्षर की हैं दोनों देशों ने अब रशिय की बात करें तो अलेक्सी निवेनले याद रखना है नाम बहुत पहले से बताती है यह सखा रोग पुरसकार मिला है देमित्री मार्टोव के बारे में बताया था इन्हों ने अपना नोबल पीस प्राइस पेच दिया है और किस लिए कि यूकरेंट के बच्चों की हेल्प की जाए सर्मत ये इंटर कॉंटेनिंटल मिसाइल है इसका सफलता पूरग परिक्षट किस ने किया तो रूस ने किया अच्छा एक और बात जो जिर्कौन ये भी एक वैलिस्टिक क्रूज मिसाइल है इसका भी सफलता पूरग परिक्षट किस ने किया था ये भी के नामे बताया है मैंने आपको ठीक है तो याद रखना दोनों में जाहिल के बारे में इसके बारे में तो बहुत पहले से बताती आ रही है ठीक जिरकोन के बारे में अब अंतराश्री महासंग के अध्यक्ष के पद से अंतराश्री हौकी महासंग के अध्यक्ष के पद से किस इन्टरनेशनल ओलंपिक कमिटी ने जो ओलंपिक शीर सम्मान दिया था रशिया के प्रेसिडंट के रहा है ब्लादेमिर पुतिन को इन से वापस ले लिया है ये दोनों बाते याद रखना फेस्बुक पर प्रतिबंद लगा दिया है रशिया ने मारिया दुनिया का सबसे ब रशिया ने तबा किया फेस्बुक की भी बात हो गई अच्छा और भी बहुत सारे इंद्र एक्सराइज होती है इंडिया और रशिया के बीच में रशिया में इंडिया के जो एंबिस्टर है वो कौन है डीबी वैंकटेश वर्मा ये भी बात चले कर ली औरल के पहाड़ ह माउंट अलबरस ये यूरोप के हाइस माउंटेन है जो रशिया के अंदर है मौस्को कैपिटल है तो इतना तो आप इसके बारे में याद रखेंगे ठीक है अच्छी जो इंडिया यूके का समझोता बता है ये शेक्षिक कहेंगे सौरी मैंने शेक्षिक परसपर एक मानने के लिए समझोता किया गया इंडिया ने किया है और किसके साथ यूके के साथ शेक्षिक डिग्री की परसपरिक मानने था को बढ़ावा देने के लिए ठीक है ये क्लियर होगी बर नेक्स कोशन है आली भी किस बैंक ने भी वाट्स अप बैंकिंग फैसिलिटीस लांच की है यानि किस बैंक ने वाट्स अप बैंकिंग सुविधाएं या सेवाएं सेवाएं कहेंगे सर्विसेज तो किस बैंक ने वाट्स अप बैंकिंग सर्विसेज शुरू की है तो ये वाट्स अप बैंकिंग सेवाएं शुरू की है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने स्टेट बै नेक्स्कूशन है हाली में अभी नैसकॉम ने डिजी वाली कॉल सेंटर कॉलने के लिए या दिजी वाली कॉल सेंटर लॉंच करने के लिए किस के साथ समझाता किया है हाली में अभी नैसकॉम ये बहुत बड़ा सॉफ्ट्वेर सर्विसेस का फांडेशन कंपनी है नैसकॉम ने मैंने आपको फुल फॉर्म इसकी कई बार बता दिया आपको याद भी हो गई होगी अब तो नैसकॉम ने किस के साथ डिजी वाड़ी कॉल सेंटर को शुरू करने क है तो गूगल के साथ जी हां नैसकॉम और गूगल यानि गूगल के साथ समझोता किया है एक ऐसा इस्थान बना रहे हैं जो डिजी वाड़ी कॉल सेंटर के नाम से जाना जाएगा और यहां पर ग्रामीर महिलाएं अपने उद्यम यानि अपना जो भी कारोबार करती है बि है गूगल के साथ समझोता करके शुरू की है नेक्स कुछन है हाली में अभी स्री लंका के पंद्रवे प्रधान मंतरी के पद पर किस कि ने शपत ग्रहन की है अब स्री लंका के स्री लंका के अभी पंद्रवे प्रधान मंत्री के पद पर किस ने शपत ग्रहण की है तो दिनेश गुणवर्धन ने जी हां दिनेश गुणवर्धन अभी बन गए है पंद्रवे प्रधान मंत्री 15 नंबर के प्राइम मिनेस्टर और बीकरम संगे थे वह क्या वह राष्ट्रपती बन गए हैं पेहले ही प्रधान मंत्री थे और अब रास्ट्रपती यह बन गए प्राइम निस्ट्र बन गए दिनेश गुरवर्धन इंडियों जो श्री लंका के बीच डिवाइडिंग मों क्या है पार्ग स्ट्रेट सेक्स एकसर्साइज़ेस के बारे कई बार बता है पैसल नेक्स इंडिया और स्री लंका की करिंसी के स्री लंका रुपिया और स्री लंका की कोलंबो कॉमरिशन कैपिटल और श्री जैवर्द ने पुरम कोटे यह एड्मिनिस्रेटिव कैपिटल है आई भोग्स हो कि आपको याद रहेगा कुश्चन है हाले यू एई यूनाइटड अरब एमिरेट यूनाइटड अरब एमिरेट ने किस फिल्म अभी नेता यानि किस फिल्म एक्टर को गोल्डन वीजा दे कर समानित किया है तो किस फिल्म अभी नेता को गोल्डन वीजा दे कर समानित किया है यू एई ने तो जी हा यानि तमिल फिल्म उद्योक के शीष सितारों मैंसे माने जाते हैं यानि फिल्म इंडस्टी का एक टॉप स्टार एक aur Bon Jeez कमल उसन जितना भी उसमें टॉप नाम में का है तो इनी को भी गोलडन वीजा दे कर समानित कि Hier मिनिमम 5 years और maximum 10 years या अगर हद बढ़ाई जाये तो और भी हो सकता है लेकिन जादा तर minimum 5 और maximum 10 years के लिए होता है तो ये इस वीजे का इस्तेमाल कभी भी कर सकते है तो UAE UAE मुहमद खलीफा मुहमद बिन जैद अलनियार ये मुहमद बिन जैद याद रखना पहले खलीफा बिन जैद अलनियार थे उनकी तो डैट होगी ते बताया था अब मुहमद बिन जैद ठीक है याद रखना ये बद तो मुहमद बिन खलीफा मुहमद बिन जैद अलनियार ये इसके प्रेसिडिन्ट है और UAE दिरहम डिलाओवी कैपिटल है नेक्स विस्वाद्स किस्क्ति एक ग्तों की और्थवेश्था बनाने के लिए किस राज्ज्य सरकार राज्जे सरकार डेलॉइट के साथ समझोगता कर लिया है प्रियृस्थ हम्हें प्रॐसका इसी के साथ एक ट्रिलियन की अपनी अर्थ क्वैस्टा बनाने के लिए अदर्परदेश सरकार ने जी हां किसने उत्तरप्रदेश सरकार ने अपनी जो इकोनोमी इसको अंट्रिलेन का बनाने के लिए डिलॉइट के साथ समझता कर लिया है राज की पुष्ट पलाश है राज की वरिक्ष अशो का है पशू बारा सिंगा और सारस या क्रॉंच कह सकते हैं यह पक्षी है आपके उत्तरप्रदेश के सब नेशनल पार्क और वाइडलाफ सेंचुरी है जो बहुत खास हैं लखनो कैपिटल है गोमती नदी के तेट पर है योगी आदेतिनाथ चीफ मिनिस्टर है आनंदी बेन पटेल गवर्नर है अब बात करते हैं बहुत है उपनियूस सेल रही है करके एक ला कि एक तो ये बात कि हर परिवार को फैमिली कार्ड फैमील करने कि घूषना की है क्या करने कि योजना की गूशना की है कौन सी योजना शुरू होगी सामली कार्ड योजना यह फैमली कार्ड प्रोवाइड किया जाएगा जिसमें से परिवार की विट्टी को रोजगार मिलेगा ठीक है याद रखना आप अच्छा दूसरी बात ही सवजियों के उत्पादन में नंबर व नंबर वन है और जिस शूगर शूगर प्रोडक्शन में महरास्टा नंबर वन है यह सब याद रखना तीसरी बात एरपोर्ट एथॉर्टी ऑफ इंडिया के साथ किसने समझा था किया है उत्तरप्रदेश ने और बहुत से फैक्ट से जिनको बताते-बताते मैं बहुत ही इसलिए पुराने वीडियो को ज़रूर रिवाइस किया करें चलिए इनफ वर टूड़े मला सुरी इनफ पर उत्रपदेश क्या इनफ वर उत्रपदेश अब लेते हैं हम नेक्स्ट क्वेस्टन नेक्स्ट क्वेशन है आली में अभी हाली में अभी गोद्रेज कंपनी ने अपना गोद्रेज मैजिक बोडी वॉष के लिए न्यू ब्राड़ किसको बनाया है गोद्रेज कंपनी ने एक रिलीस किया है अपना नया ब्रांड कौँसर न्यू ब्रांड है गोद्रेज Magic Body Wash गोद्रेज Imagic Body Beato records तो गोद्रेज Magic Body Wash ये एक नए ब्रैंड प्रेश कर रहा है गोद्रेज कमपनी और इसके नए ब्रैंड अबेस्टर बनाया है शारू خान कैंड य है किसको शारू خान ब्रैंड अबेस्टर से हैर एक एक्जाम में कोई न कोई कुश्चन जरूर आता है इसलिए आप सभी वीडियो को भी प्लीज रिवाइस करते रहा करें जितने मैंने अभी तक बनाए हैं सभी करंटाफेर्स के एक साल के तो अल्मोस्ट प्रिवाइस कर ही लीजिए अब सुनी नेक्स कुश्चन कुश्चन है हाली में 2021 में भारती नागरिकता का त्याग करने वाले नागरिकों का शीष पसंदिदा देश कौन सा बना है इसका मतलब यह है कुश्चन का ऐसे citizen जिन्होंने Indian citizenship का त्याग किया है दोजार एकिस की आख़डों की बात करनी हूं तो 2021 में इंडिया की citizenship छोड़ने वाले जो भारती नागरिक्ता को जिन्होंने छोड़ा है उनके शीष पसंदिदा देश उनका जो पसंदिदा देश था वो कौन सा बना है तो अमेरिका ज सीने तो आप ईंडिया इस और इस उर्फ आयरैसा एक पर ने आइकुड चुओं यू प्रinya इ72 यू दू यह प्रभवाकरन आपको प्रभवाकरन कą आपको आरके प्रभवाकरन्ट के प्रश्टर बने और ने तृट सचल कमे नाम का एक सोचल मीडिया प्रेटफॉर्म डेवलब किया है और मैं आपको बताऊँ कि अमेरिका ने एक नाम बनाया है एक कम्प्यूटर बनाया है फ्रंटियर यह सूपर कम्प्यूटर है यह दुनिया का सबसे पावरफुल कम्प्यूटर बन गया है इसमें जापान के फुगाकू कम्प्यूटर को पीछे छोड़ दिया है याद रखना है यह बात ठीक है आई होप सो के आपको याद रहेगा नेक्स कुशन है हाली में अभी हर घर जल प्रमारित करने वाला किस राज्ये का कौन सा जिला बनाया है बत कुश ही जा सकती है हर घर जल प्रमारित हर घर जल प्रमारित जिला किस राज्ये का यानी कोन सा जिला बनाया है तो यह बनाया है बुरहानपूर कर यह मद्यप्रदेश में यानी बुरहानपूर में довольно 200 से उपर गाऊं। यानि एकдесят 200 के आसपास गाउँ हैं जिनके हर घर को वो शुद पे जल का connection दे चुका है यानि प्यूर एंड फ्रेश drinking water connection दिया जा चुका है बुरहनपूर अपने हर घाउँ के हर घर को दे चुका है तो अपने अपने जिला है तो जायर से अपने और अपने जितने गाउन के घरों को सब को शुद पेजल का connection मिल चुका है और ये मध्य प्रदेश का ही नहीं पूरे भारत का पहला जिला बना है याद रखना बुरहानपुर MP का ही नहीं बलके पुरे इंडिया का फर्स डिस्टिक बना है जिसने अभी अपने सभी घरों को सभी घरों को सभी गाउन के हर घर को शुद पेजल का connection दे दिया है तो हर घर जल प्रमाणित जिला अगर पूछा जाएगा तो कौन सा है हर घर जल प्रमाणित जिला तो ये बुरहानपुर MP का और यह पूजद है कि 24 सो घंटे शुद्ध पेजल कहां अपलब दे तो ओडिशा का पूरी ओडिशा का पूरी जिला है यहां 24 सो घंटे प्योर एंड फ्रेश ड्रिंकिंग वाटर अबलबल रहता है MP के अभी सभी फेक्स मैंने बताए है तो मुझे नहीं लगता कि मुझे बताने चाहिए क्योंकि मैं बता चुक्की हूँ को कुछंन है को नेट्सटे में ले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 किएज ले पासपोर्त इंडेक्स 2022 drive 2002 ढरे ऑगह से यानि शीर शीरी टॉप पर कौन सा देश है तो हैंले पास्पोर्ट इंडेक्स 2022 में टॉप कंट्री है जापान और हर साल लगवक्त चार-पांच सालों से जापान ही लगातार चार-पांच साल से पिछले जापान ही टॉप पर चलते हैं तो इसलिए घबरानी को दोतनी 20, 21, 21 सब में जापान टॉप पर है और अभी पिछले बार बताया था जापान के साथ कौन और था सिंगापूर भी था अब मगर आपसे यह नहीं कुछ रहेगा जापान ही टॉप पर हर बार याद रखना ठीक है तो यह आप याद रखेंगे नेक्स जापान की बारे में बात हो जापान की बात मुझे नहीं लगता बताना चाहिए मुझे इसके बारे में कुछ है ना बहुत सारी चीज़े बताती ही रहती हूं चले आगे बढ़ लेते हैं कुशन है हाली में एशियन डेवलप्मेंट बैंक एडीवी ने अपने इंडिया की एकोनॉमिक ग्रोथ रेट यानि आर्थिक विकासदर कितने प्रतिशत रहने की गोशना की है तो यह गोशना की है एडीवी ने और इंडिया की डेवलप्मेंट यानि ग्रोथ रेट एकोनॉमिक ग्रोथ रेट की और यह कहा है कि 2022 तेस की गोशना है कि 2022 तेस की कितने प्रतिशत रहेगी 7.2 इंडिया क जो आर्थिक विकासदर है वो 2022 तेस में कितने प्रतिशत रहने की गोशना की है ADB ने तो 7.2 भूलना नहीं 22 तेस के लिए ADB ने इंडिया की विकास आर्थिक विकासदर है और 7.2 है ये चारो फैक्ट्स याद रखने यानि मस्तसुगू अशकवा यह ऐसे याद रखिये तो मस्तसुगू अशकवा यह कौन है यह ADB के हैड है और मनिला फलिपिंस में इसका हैड़कोटर है और 1966 में इसकी स्थापना होई आई होप सो बहुत मज़े से आपने यह सेशन सुना होगा लाइक शेर कॉमेंट जरूर करें नए लोगों से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है सिस्क्राइब भी कर लें और अपना खयाल रखें और सिस्क्राइब करते वक्त पहला आइकन को हिट करें अपने इजाज़त दीजे अपनी दोस्त बुश्रा को आज के लिए इतना ही तैंक्स वाचिंग तैंक्स वाचिंग